Hello everyone, welcome to CCS ACADEMY। तो बेटा CCS ACADEMY में आपका स्वागत है। तो लास्ट वीडियो में हम लोग interest on drawing के बारे में पढ़ रहे थे और उसमें हमने आपको कुछ क्वेश्चंस दिए थे सॉल्व करने के लिए। होप आपने वो क्वेश्चन जो है ट्राई ज़रूर किया होगा घर पे। तो चलिए हम लोग सबसे पहले आज की वीडियो या लेक्चर की स्टार्टिंग करते हैं लास्ट का जो क्वेश्चन हमने आपको होमवर्क दिया था उसके सोल्यूशन से। ठीक है बेटा, तो देखो ये क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पर दिख रहा है यही क्वेश्चन जो है हमने आपको दिया था। ठीक है, अच्छा तो क्वेश्चन क्या था, A B C are partner in a firm और you are informed that A draws 10,000 from the firm at the beginning of every month, B draws 10,000 from the firm at the end of every month, C draws 10,000 from the firm at the middle of every month और रेट ऑफ इंटरेस्ट है 8%। ठीक है, तो अगर आपको थोड़ा सा याद हो बेटा, अगर आपने वीडियो लास्ट वीडियो अच्छे से देखा हो तो हमने एक फॉर्मूला बताया था। वो फॉर्मूला क्या था? फॉर्मूला था total drawing into rate upon 100 into में क्या था, average period upon 12। Clear है बेटा? तो यही फॉर्मूला जो है हमने आपको लास्ट वीडियो में बताया था। अब यहाँ पर जो है टोटल ड्राइंग तो आपको दिया हुआ है। टोटल ड्राइंग क्या दिया हुआ है, दस हज़ार रुपये एक महीना है, तो पूरे साल भर उसने कितना विड्रॉ किया, दस हज़ार रुपये एक महीने, तो बारह महीने एक लाख बीस हज़ार। ठीक है, तो ट्वेल्व मंथ्स में कितना विड्रॉ किया total drawing, one lakh twenty thousand. Rate आपको यहाँ दिया हुआ है आठ परसेंट। ठीक है, अब एवरेज पीरियड आपको निकालना है। ठीक है बेटा, तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एवरेज पीरियड का आपको याद है फॉर्मूला क्या हमने बताया था। एवरेज पीरियड का फॉर्मूला था time left after first drawing plus time left after last drawing upon में था टू। तो ये हमने आपको एवरेज जो है पीरियड का फॉर्मूला लास्ट वीडियो में बताया था। क्लियर बेटा, अच्छी बात है। अच्छा आगे बढ़े तो अब देखो, अब ये जो है इसकी ड्राइंग में अगर ध्यान दो तो ये ड्राइंग कब कर रहा है, क्या लिखा है, at the beginning of every month. तो इसने पहली ड्राइंग कब की होगी, फाइनेंशियल ईयर की बात करें तो फाइनेंशियल ईयर कब से स्टार्ट होता है, एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक होता है। ठीक है, तो अब ये बताओ बेटा इसने पहली ड्राइंग कब की होगी, पहली ड्राइंग इसने एक अप्रैल को किया होगा। तो time left after first drawing, एक अप्रैल के बाद उस फाइनेंशियल ईयर में कितने महीने बच गए बताओ, वेरी गुड, बारह महीने बचे। ठीक है, अब अगला बोलता है time left after last drawing. अब लास्ट ड्राइंग कब किया होगा बेटा, थोड़ा दिमाग लगा के बताओ तो। लास्ट ड्राइंग किसने किया होगा, एक मार्च को। अब एक मार्च से इकतीस मार्च के बीच में कितना समय बच गया, एक। क्लियर है, तो एक महीना ये बच गया। तो अब यही चीज़ आप देखो यहाँ पे, यहाँ देख सकते हो आप लोग, ट्वेल्व प्लस वन अपॉन टू, तो ये आ गया सिक्स वन बाई टू। तो इसी को हम लोग बोलते हैं सिक्स पॉइंट फाइव। ठीक है, ये वन बाई जो टू है इसको जब आप सॉल्व करते हो तो पॉइंट फाइव आता है। ठीक है, तो इससे आ गया सिक्स पॉइंट फाइव। अब हमारा आ गया अब हम ना सिंपली फॉर्मूला पर रख देंगे, total drawing one lakh twenty thousand into rate eight percent into six point five upon twelve equal to five thousand two hundred आ गया हमारा आंसर। क्लियर बेटा? आगे बढ़े। अब जो अगला केस आ रहा था उसमें क्या था, अगर ड्राइंग जो है वो हर महीने के एंड में करता है तो क्या होगा, दस हज़ार रुपये। तो देखो बेटा, पहली ड्राइंग तब कब होगी फाइनेंशियल ईयर की? सबसे पहली ड्राइंग होगी आपकी अप्रैल में, और अप्रैल में कब होगी? तीस अप्रैल, ठीक है, तीस अप्रैल। अच्छा, आखिरी ड्राइंग कब होगी? वो होगी इकतीस मार्च को, ठीक। अब ये बताओ, time left after first drawing, first drawing के बाद कितना बचा? पहली ड्राइंग तो हुई तीस अप्रैल, तीस अप्रैल के बाद उस फाइनेंशियल ईयर में कितने महीने बचे? उस फाइनेंशियल ईयर में बचा ग्यारह महीना। ग्यारह कैसे? अप्रैल के बाद मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, ठीक है। Time left after last drawing कितना है? इकतीस मार्च के बाद तो उस फाइनेंशियल ईयर में तो कुछ नहीं बचा। अब एक अप्रैल जो आएगा वो तो अगला फाइनेंशियल ईयर आएगा, ठीक है। तो इसीलिए हम मान के चलेंगे जीरो, कुछ भी एक भी महीना नहीं बचा। तो eleven plus zero upon two आ जाएगा आपका फाइव वन बाई टू, इसी को हम लोग फाइव पॉइंट फाइव भी बोल सकते हैं, ठीक है बेटा। अच्छा, अब फॉर्मूला पर रखते हैं तो हम क्या करेंगे, पूरे साल भर उसने दस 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 हज़ार रुपये करके बारह महीने तक विड्रॉ किया, तो कितना विड्रॉ किया, one lakh twenty thousand. Rate of interest हमारा दिया है एट परसेंट, तो एट अपॉन हंड्रेड हो जाएगा, और एवरेज पीरियड दिया है five point five upon twelve, तो हम सॉल्व करेंगे तो हमारा आ जाएगा फोर थाउजेंड फोर हंड्रेड। Clear है बेटा? तो आखिरी हमारा केस आता है if the drawing are made at the middle of every month. तो हमने पढ़ा उसमें जो सी था वो दस हज़ार रुपये हर महीने हर महीने के मिडिल में विड्रॉ करता है। तो पहली ड्राइंग कब करेगा? पंद्रह कब करेगा? पंद्रह अप्रैल को। और आखिरी ड्राइंग कब करेगा? पंद्रह मार्च, ठीक है। तो time left after first drawing, first drawing के बाद कितना बचा? पंद्रह अप्रैल के बाद कितना महीना बचेगा उस फाइनेंशियल ईयर में? अगर अप्रैल की बात करें तो आधा अप्रैल और ग्यारह महीने उधर एक्स्ट्रा, तो आधा अप्रैल को क्या बोलेंगे? पॉइंट फाइव और ग्यारह महीने टोटल, तो इलेवन पॉइंट फाइव बचा। इसी तरह पंद्रह मार्च के बाद कितना दिन, दिन बचा? सिर्फ पंद्रह दिन, तो हम उसे क्या बोलेंगे? जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है, क्योंकि आधा महीना बचा, ठीक है। अच्छा, इन दोनों को जब सम करके टू से डिवाइड करते हैं तो सिक्स मंथ आ जाते हैं। अब हम लोग फॉर्मूला पर देखते हैं तो यहाँ पर आ जाएगा total drawing one lakh twenty thousand into eight upon hundred into six upon twelve, four lakh eighty thousand. Clear बेटा? तो बेटा हम लोग थोड़ा और आगे चलते हैं और यहाँ पर हम लोग ड्राइंग का एक और केस देखते हैं। अभी तक हमने जो ड्राइंग के केसेस पढ़े बेटा, उसमें जो ड्राइंग हो रहा था वो हर महीने हो रहा था, ठीक है, जनवरी फरवरी मार्च, मतलब हर महीने ड्राइंग हो रहा था, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग केस पढ़ेंगे जिसमें ड्राइंग जो हो रहा है वो क्वार्टरली हो रहा है। कैसे हो रहा है बेटा? क्वार्टरली। अब क्वार्टरली क्या होता है बेटा?
तो देखो बेटा, साल भर में चार क्वार्टर होते हैं, ठीक है। चार क्वार्टर में हर क्वार्टर में तीन तीन महीने होता है। जैसे हम लोग बोलते हैं पहला क्वार्टर जो होता है वो एक अप्रैल से स्टार्ट होता है इकतीस जून तक, मतलब अप्रैल मई जून पहले में आता है। दूसरे क्वार्टर में आता है जुलाई अगस्त सितंबर, फिर उसके बाद अगले क्वार्टर में कौन सा आता है अक्टूबर नवंबर दिसंबर, और आखिरी क्वार्टर में आता है जनवरी फरवरी मार्च। क्लियर है? तो ये होता है क्वार्टरली, ठीक है। तो साल में कितने क्वार्टर होते हैं? चार, और हर क्वार्टर में कितने महीने होते हैं? तीन महीने। क्लियर है? अच्छा, अब इसी में क्वेश्चन जो आता है, जैसे आप पहला क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, when drawing of equal amount are made at the beginning of each quarter, her quarter की शुरुआत में। तो देखो बेटा, हमने आपको बताया था चार क्वार्टर होते हैं, तो पहली क्वार्टर की शुरुआत कब होती है? एक अप्रैल। दूसरी क्वार्टर की शुरुआत कब होती है? एक जुलाई। तीसरी क्वार्टर की शुरुआत कब होती है? एक अक्टूबर। चौथी क्वार्टर की शुरुआत कब होती है? एक जनवरी। क्लियर है? तो ये चार क्वार्टर हो गए। अब क्या बोला है, when drawing हो रहा है, कब हो रहा है? At the beginning of each quarter. तो मतलब हमने पहला ड्राइंग कर रहे हैं एक अप्रैल को, दूसरा ड्राइंग कर रहे हैं एक जुलाई को, तीसरा ड्राइंग कर रहे हैं एक अक्टूबर को, और चौथी ड्राइंग कर रहे हैं एक जनवरी को। तो ये बताओ, अब ये जो हमारे एवरेज पीरियड के हिसाब से time left after first drawing, first drawing के बाद कितना समय बचा? देखो फर्स्ट ड्राइंग कब हुआ? एक अप्रैल। एक अप्रैल के बाद कितना समय बचा? बारह महीने। भले क्वार्टरली है लेकिन अप्रैल के बाद मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, इंक्लूडिंग अप्रैल कर देंगे तो हमारा आ जाएगा पूरा बारह महीना, ठीक है। इसी तरह time left after last drawing, last drawing कब हुआ? एक जनवरी। एक जनवरी के बाद कितना महीना बचा? तो जनवरी पूरा, फरवरी पूरा और मार्च पूरा, तो तीन महीना ये बचा। तो twelve plus three upon two, तो ये चीज़ आप लोग यहाँ नीचे देखिए, twelve plus three upon two आ गया seven point seven one by two को हम लोग सेवन पॉइंट फाइव भी बोलते हैं। क्लियर है बेटा? अब ये देखो अगले केस में क्या है, when drawing of equal amount are made at the end of each quarter. At the end of each quarter में देखो अब हमने क्या बताया, क्वार्टरली जो है जो शुरू होता है वो कब से कब तक होता है, मतलब पहली क्वार्टर होती है अप्रैल से जून तक, तो at the end of each quarter बोल रहा है, तो पहली क्वार्टर का एंड कब होगा? इकतीस जून। पहली क्वार्टर का एंड कब होगा? इकतीस जून। दूसरा क्वार्टर का एंड कब होगा? इकतीस सितंबर, ठीक है, सॉरी ये होगा आपका तीस सितंबर। क्लियर है? इकतीस नहीं होगा, तीस सितंबर। उसके बाद जो है थर्ड क्वार्टर का एंड कब होगा? थर्ड क्वार्टर का एंड होगा दिसंबर में, तो दिसंबर में कब होगा? इकतीस दिसंबर, ठीक है। और आखिरी क्वार्टर कब होगा? ये होगा आपका मार्च में, तो मार्च में कब हो जाएगा आपका? इकतीस मार्च, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, when drawing of equal amount are made at the end of each quarter. क्या बोल रहा है? At the end of each quarter. तो पहली, पहला ड्राइंग कब हुआ होगा? इकतीस जून को। क्लियर है? तो इकतीस जून से आपका कितने महीने बचे? जून के बाद जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च।
नौ महीने हुए कि नहीं? ये देखो यहाँ पर नौ महीने लिखा हुआ है। आखिरी ड्राइंग कब हुआ होगा? इकतीस मार्च। इकतीस मार्च का तो उस फाइनेंशियल ईयर में कितने दिन बचे? इकतीस मार्च का तो उस फाइनेंशियल ईयर में बचे जीरो। भैया अगला जो एक अप्रैल है वो तो अगला फाइनेंशियल ईयर में आ गया। क्लियर है बेटा? तो nine plus zero upon two ये आ गया फोर पॉइंट फाइव। क्लियर बेटा? आगे बेटा। अब जो है आखिरी केस जो बोलता है वो क्या बोलता है? When drawing of equal amount are made during the middle of each quarter. तो हर क्वार्टर के मिडिल में कब होगा? देखो पहला जो है क्वार्टर जो है वो अप्रैल से जून होता है, तो अप्रैल से जून का मिडिल वाला महीना कौन सा है? मई। और मई का मिडिल क्या होगा? पंद्रह मई। क्लियर है बेटा? इसी तरह दूसरा क्वार्टर जो होता है वो कब से कब तक होता है? जुलाई से सितंबर। जुलाई से सितंबर का मिडिल में कौन सा आता है? अगस्त। और अगस्त का मिडिल कौन सा हुआ? पंद्रह अगस्त। इसी तरह तीसरा क्वार्टर कब से कब तक होता है? अक्टूबर से नवंबर। तो अक्टूबर से नवंबर के मिडिल में कौन सा महीना आता है? नवंबर। नवंबर का मिडिल कब हुआ? पंद्रह नवंबर। और इसी तरह लास्ट में आता है, लास्ट क्वार्टर जो होता है वो जनवरी से मार्च होता है। और जनवरी से मार्च के मिडिल में कौन सा महीना आता है? फरवरी। और इसका आएगा पंद्रह फरवरी। तो क्या बोल रहा है? When drawing are, जो ड्राइंग हो रहा है वो कब हो रहा है? At the middle of each quarter, her quarter के मिडिल में। पहला कब हुआ? पंद्रह मई को, दूसरा कब हुआ? पंद्रह अगस्त को, तीसरा कब हुआ? पंद्रह नवंबर को, और चौथा कब हुआ? पंद्रह फरवरी को। क्लियर बेटा? अच्छी बात है। अब यहाँ देखो, तो पहला जो है पंद्रह मई जो है इसके बाद कितना महीना बचा? तो देखो पंद्रह मई के बाद पंद्रह दिन पंद्रह मई का बचा तो उसे हम लोग बोलेंगे पॉइंट फाइव। उसके बाद मई के बाद जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, दस महीने। तो ये कितना हो गया? टेन पॉइंट फाइव। तो आप लोग यहाँ देख सकते हो टेन पॉइंट फाइव आ गया। क्लियर बेटा? इसी तरह time left after last drawing, आखिरी ड्राइंग कब हुआ? पंद्रह फरवरी को। पंद्रह फरवरी से उस फाइनेंशियल ईयर को क्लोज होने तक कितना दिन बचा? आधा पंद्रह, आधा पंद्रह दिन, पंद्रह दिन फरवरी का, तो कितना हुआ? पॉइंट फाइव हो गया। उसके बाद मार्च पूरा तो वन पॉइंट फाइव, तो आप लोग ये देख सकते हो वन पॉइंट फाइव ये आ गया, अपॉन टू आ गया, सिक्स मंथ ये आ गया। क्लियर है? तो ये जो है तीन केस आपके आ गए। अब इसी के बेसिस पर हम आपको एक क्वेश्चन दे देंगे। अच्छा, जो फॉर्मूला है ये वही है। फॉर्मूला कौन सा है बेटा? Total drawing into rate upon hundred into में आ जाएगा आपका average period अपॉन ट्वेल्व। ये वही है जो पुराना फॉर्मूला चला था। बस यहाँ पर तो टोटल ड्राइंग पिछले में आप लोग क्या कर रहे थे, जो पिछला क्वेश्चन था उसमें टोटल ड्राइंग निकालने के लिए ड्राइंग को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर आप जो है ड्राइंग को हमेशा फोर से मल्टीप्लाई करेंगे। क्यों? क्योंकि ये क्या बोल रहा है, हर क्वार्टरली ड्राइंग हो रहा है, ठीक है, हर महीना नहीं, क्वार्टरली ड्राइंग हो रहा है, और क्वार्टर कितने होते हैं? चार, इसलिए आप चार से डिवाइड करोगे, ठीक है। तो ये लेक्चर खत्म होते हैं।